वेलकम तू आईव इप सक्सेसरेरीज नमबर 2 लास्ट आइम हमने देखा था कि कम उमरवाली स्टरी के अंदर अगर आईव इप सक्सेसरेट क्या है नाव हम आज इस स्टरीज में दूसरी कैटेगरी के पेशन्ट ले रहे हैं जिसके अंदर मैं ऐसा बोल रहा हूं कि जहां स्तिरी की उमर 30 से 35 साल की हो और अगर जो अंडे दानी हैं उसमें से स्तिरी मीट की संख्या अगर 5 से 10 के अंदर ही निकले अगर आप फ्रेस साइकल करोगी तो आप समझ रहे हैं अगर ऐसे ही केस में अगर आप फ्रेस साइकल करोगी तो फ्रेस साइकल ट्रांसफर अगें बहुत कम हो जागा ऐरांड 12-15 प्रसेंट हो जाएगा तो मेरा यही मानना है कि जो फ्रीज ओल ट्रांसफर सक्सेस रेट है वो 30 से 35 साल की उमर के अंदर अगर आप जाओगे और अगर फ्रीज ओल स्ट्रेटजी को आगे बढ़ा होगे तो करीब लोग 30 से 45 परिशन लोगों को फ्रीज ओल स्ट्रेजी में प्रेग्नंसी रेट बिल सकता है अगर आपकी उमर 30 से 35 साल के उमर में हैं और वीडे का रिपोर्ट नॉर्बन हैं तो थैंकि तो थैंकि